आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello everyone, तो हमें क्वेश्चन में कहा है that in the given figure how many people study only two subjects. ठीक है, ऐसे कितने लोग हैं जो सिर्फ दो सब्जेक्ट्स पढ़ते हैं। स्टार्ट करते हैं हम लोग। तो हम देख सकते हैं जो 17 है वो किसमें सब तीनों में आ रहा है, that is maths, chemistry and physics में। ओके, उसके बाद हम देख सकते हैं 9, 8 एंड 15, ये किस किस में आ रहे हैं हम चेक करते हैं। तो, अ, 8 आ रहा है सिर्फ Maths में, 9 आ रहा है सिर्फ Physics में एंड 15 आ रहा है सिर्फ Chemistry में। नेक्स्ट हम चेक करते हैं 5, 6 एंड 12। ठीक है, तो 5 किस किस में आ रहा है? 5 एक तो आ रहा है Maths में और दूसरा आ रहा है Physics में। ठीक है, 6 आ रहा है एक तो Maths में और दूसरा Chemistry में, और 12 आ रहा है Physics में और Chemistry में। मतलब ये 5, 6 और 12 ऐसे तीन लोग हैं जो दो दो सब्जेक्ट्स पढ़ रहे हैं। तो मतलब हमारा आंसर क्या हो जाएगा, 5 plus 6 plus 12, that means 23। तो there are 23 people who are studying two subjects only. तो हमारा option number 2 is the correct answer. Thank you so much.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।